नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं todayhimachal. हमारे प्यारे राज्य हिमाचल से जुड़ी हुई खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल todayhimachal को जरूर सब्सक्राइब करें और इसके साथ हिमाचल के किस जिले से आप ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। तीन सौ चौंतीस पुलिसकर्मियों को मिला डी जी पी डिस्क अवार्ड, राज्यपाल ने किए सम्मानित। राजधानी के ऐतिहासिक गेयटी थिएटर में रविवार को तीन वर्ष बाद डी जी पी डिस्क पुरस्कार वितरण समारोह हुआ। इस अवसर पर राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत कर वर्ष दो हज़ार बीस, इक्कीस और बाईस के लिए तीन सौ चौंतीस पुलिसकर्मियों को डी जी पी डिस्क अवार्ड से सम्मानित किया। कार्यक्रम में police band harmony of pines ने भी प्रस्तुति दी। इस दौरान राज्यपाल ने प्रदेश में आपदा में प्रदेश पुलिस की ओर से किए गए बचाव कार्यों की सराहना की। हिमाचल में मानसून सत्र से पहले दुरुस्त होंगी सड़कें, सीएम ने दिए जल्द बहाली के निर्देश। himachal pradesh में मानसून सत्र से पहले सभी सड़कें यातायात के लिए बहाल करने की तैयारी है। सत्र में बंद सड़कें मुद्दा न बने, इस मकसद से सभी बंद सड़कों को बहाल करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। राज्य सड़कों को जोड़ने वाले संपर्क मार्गों पर रिटेनिंग वॉल लगाने के निर्देश दिए गए। लोक निर्माण विभाग ने केंद्र सरकार से भी सड़कों की मरम्मत के लिए तीन सौ करोड़ रुपए मांगे हैं। आपदा के जख्म बीस दिन बाद भी नहीं मिले अपनों के शव, नितेश की हालत देख पसीज रहा हर किसी का दिल। जिंदगी के खेल निराले होते हैं कि कभी एक पल में सब कुछ दे देती है तो कभी एक ही पल में सब कुछ छीन लेती है। पंडोह के सांबल में बारिश के कारण मलबे में अपना परिवार गंवाने वाले नितेश की हालत कुछ ऐसी ही है। चौदह अगस्त से लेकर दो सितंबर तक शनिवार शाम तक सांबल हादसे में लापता उनकी पत्नी, बेटी और बहन के शवों का अभी तक कोई सुराग नहीं लगा है। समाजसेवी भी स्कूल को दे सकेंगे जरूरत का सामान, करवाना होगा पंजीकरण। प्रदेश के सरकारी स्कूल अब जरूरतों को पूरा करने के लिए सरकार पर ही निर्भर नहीं रहेंगे। इसमें शिक्षा संवाद के साथ अब प्राथमिक और माध्यमिक स्कूल को विद्यांजलि योजना में शामिल किया जा रहा है। इसमें अभिभावकों के साथ क्षेत्र के समाज सेवियों को भी स्कूल के साथ जोड़ा जा रहा है। सरकारी भूमि पर कब्जे के आरोप सिद्ध, पंचायत प्रधान का चुनाव रद्द। सरकारी भूमि पर कब्जे के आरोप में विकासखंड भोरंज की एक पंचायत के प्रधान की कुर्सी चली गई। आरोप सिद्ध होने पर निर्वाचन अधिकारी ने संबंधित पंचायत प्रधान का चुनाव रद्द कर दिया। इस फैसले को संबंधित प्रधान ने पहले उपायुक्त हमीरपुर, उसके बाद मंडलायुक्त मंडी और अब प्रदेश उच्च न्यायालय में चुनौती दी थी, लेकिन उन्हें कहीं से भी राहत नहीं मिल पाई।
उपभोक्ताओं को गुमराह करने पर चॉकलेट के भरे सैंपल, शिकायत मिलने पर की कार्रवाई। त्योहारी सीजन से पहले उपभोक्ताओं को गुमराह करने पर खाद्य सुरक्षा विभाग ने नामी कंपनी के चॉकलेट के दो सैंपल भरे। इन्हें जांच के लिए कंडाघाट लैब भेजा गया। लैब की रिपोर्ट के अनुसार अब आगे की कार्रवाई होगी। वहीं विभाग संबंधित दुकानदार को नोटिस देने की तैयारी में है। नोटिस के जरिए दुकानदार को जवाब तलब कर बिल और माल कहां से किस तरह लिया है को लेकर पता लगाया जाएगा। हिमाचल में खनन माफिया के हौसले बुलंद, सरकार बताए किसका मिल रहा संरक्षण। हिमाचल में जब से कांग्रेस सरकार बनी तब से प्रदेश में खनन माफिया सक्रिय हो गया। आए दिन खनन माफिया और पुलिस में भिड़ंत की खबरें सामने आ रही हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि खनन माफिया को सरकार शह दे रही है। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा और घटनाओं के बाद अब कांगड़ा के लंज में अवैध खनन कर रहे माफिया व पुलिस के बीच झड़प की घटना सामने आई है। उन्होंने कहा कि माफिया के हौसले इतने बुलंद हैं कि वो पुलिस से ही उलझ गए। उन्होंने कहा कि ये कोई पहला मामला नहीं जब खनन माफिया ने पुलिस के साथ दुर्व्यवहार किया हो। इससे पहले भी प्रदेश के विभिन्न हिस्सों से इस तरह की खबरें सामने आ चुकी हैं। यू जी सी के निर्देश, विद्यार्थियों की डिग्री व सर्टिफिकेट्स पर प्रिंट नहीं होगा आधार नंबर। विश्वविद्यालय सहित कॉलेजेस में शिक्षा ग्रहण करने वाले विद्यार्थियों की डिग्री और सर्टिफिकेट्स पर आधार नंबर प्रिंट नहीं किया जा सकेगा। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने इस संबंध में निर्देश जारी कर दिए। विद्यार्थियों का डेटाबेस सार्वजनिक न करने के लिए यू जी सी ने यह कदम उठाया। इन निर्देशों को सख्ती से लागू करने के लिए यू जी सी ने सभी विश्वविद्यालयों और कॉलेजेस को पत्र लिखा है। लंपी रोग का कहर दुधारू पशुओं पर भारी, ग्यारह दिनों में पिछहत्तर मवेशियों की मौत। himachal pradesh में लंपी रोग पशुपालकों पर कहर बनकर टूट रहा है। प्रदेश में बीते ग्यारह दिनों के दौरान पिछहत्तर दुधारू पशुओं की मौत हो गई, जबकि छह सौ से अधिक नए मामले आए। पशुपालकों को लाखों का नुकसान हो रहा है और ऐसे में पूरे घर का पालन करने वाले दुधारू पशुओं की मौत से लोगों का रोजगार छिन गया है। लंपी रोग से पशुओं की मौत की रफ्तार कुछ समय से काफी तेज हो गई है। बाईस अगस्त को एक दिन में सबसे अधिक बीस मौतें दर्ज की गईं। अगस्त माह के दौरान दो सौ पच्चीस मौतें लंपी रोग के कारण पशुओं की हो चुकी हैं। शिमला में दर्दनाक हादसा, बस की चपेट में आने से व्यक्ति की मौत। शिमला में पुराने बस अड्डे के समीप बस की चपेट में आने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। हादसा रविवार सुबह का बताया जा रहा है, जब एच आर टी सी की एक बस पुराने बस अड्डे से निकल रही थी कि यहां रेन शेल्टर के पास ही लालपानी को जाने वाले मार्ग के पास ये हादसा हो गया। व्यक्ति बस के पिछले टायर के नीचे आ गया, जिसकी मौके पर ही मौत हो गई। शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर उसे आई जी एम सी पहुंचाया है।
एच आर टी सी बस के कंडक्टर का कारनामा, अढ़ाई किलो वजन के सामान का काट दिया आधा टिकट। अढ़ाई किलो के वजन के एक थैले का एच आर टी सी सोलन के एक कंडक्टर ने आधा टिकट काट दिया, जबकि हवाई सफर में भी सवारी के साथ पंद्रह किलो सामान का कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं लिया जाता है। एम डी एच आर टी सी के नए आदेशों का हवाला देकर बस कंडक्टर ने अपना पल्ला झाड़ लिया। बता दें कि दो सितंबर को सोलन से पीरन ढूट को दोपहर बाद तीन बजे चलने वाली बस में एक व्यक्ति ने मरीज के लिए दवाएं पीरन को भेजनी थी। आग्रह करने पर कंडक्टर ने आधा टिकट काट दिया और साठ रुपए ले लिए। विद्युत पैनल में धमाका, कामली और खड़ीन के उद्योगों में उनतीस घंटे बिजली गुल। औद्योगिक क्षेत्र परवाणु के विद्युत सब स्टेशन के पैनल में धमाका होने से कई क्षेत्रों में उनतीस घंटे तक बिजली गुल रही। इससे उद्योगों को करोड़ों का नुकसान पहुंचा। वहीं उद्योगों में शनिवार और रविवार को जनरेटर के सहारे काम चलाया गया। एक I D पर चार टिकट करवा सकेंगे बुक, आई सी सी ने की व्यवस्था। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में होने वाले विश्व कप के मैच के लिए व्यक्ति एक बार में चार टिकट ही बुक कर पाएगा। एक बार टिकट बुक करने के बाद दोबारा टिकट बुक नहीं होगी। I C C one day cricket world cup के मैचेस में भारतीय टीम के कुछ मैच को छोड़कर बाकी टीम्स के मैचेस की ऑनलाइन टिकट बिक्री शुरू हो गई है। जल शक्ति विभाग में महिला कर्मचारी से मारपीट, तृतीय श्रेणी कर्मचारी निलंबित। महिला कर्मचारी से मारपीट के मामले में उपमंडल अर्की के जल शक्ति विभाग में कार्यरत तृतीय श्रेणी कर्मचारी का निलंबन कर दिया गया। निलंबन के बाद कर्मचारी को अपनी सेवाएं बद्दी डिवीजन में देनी होंगी। गौरतलब है कि आरोप है बीते सोलह अगस्त को अर्की डिवीजन में कार्यरत चतुर्थ श्रेणी की महिला कर्मचारी के साथ तृतीय श्रेणी कर्मचारी कृष्ण वर्मा ने किसी बात को लेकर झगड़ा और मारपीट किया था। बनना था एम्बुलेंस रोड, पगडंडी निर्माण में लगा दिए मजदूर, ग्रामीणों ने रुकवाया काम। सरकारी पैसों की बर्बादी किस तरह होती है, इसका उदाहरण छछेती पंचायत में देखने को मिला। दो दिन पहले ही इस पंचायत के क्यारी गांव के लिए प्राकलन तो एम्बुलेंस योग्य सड़क का बनाया था, लेकिन काम मजदूरों से शुरू करवा दिया। निर्देश होते ही मजदूर भी गेती बेलचा लेकर पैदल रास्ता यानी पगडंडी बनाने के कार्य में जुट गए। इसकी भनक लगते ही ग्रामीणों ने मौके पर काम को रोक दिया। दरअसल बी डी ओ के आदेश पर पंचायत ने खाली अछोड़ से दो किलोमीटर दूर क्यारी गांव के लिए कनिष्ठ अभियंता की मौजूदगी में रास्ता बनाने का कार्य रविवार को शुरू किया, लेकिन ग्रामीणों के हस्तक्षेप के बाद काम रोकना पड़ा। इसकी सूचना बी डी ओ को भी दी गई। बता दें कि प्रशासन ने एम्बुलेंस योग्य सड़क के लिए चार दशमलव तीन पांच लाख मंजूर किए हैं।
तो ये थे himachal pradesh से जुड़े हुए आज के ताज़ा तरीन समाचार। उम्मीद करते हैं आपको जरूर पसंद आए होंगे। थोड़े से भी पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।